कहते हैं कि जब शेर पूरी शिदत से दहारता है तो जंगल के अन्यजीव दरकर इधर उधर चले जाते हैं या फिर कहीं छिप जाते हैं जिससे शेर उनको देखना ले और कहीं वो शेर का शिकार न हो जाएं लोगसभा चुनाव नस्दीक हैं और अलग-अलग पार्टियां अपनी ब्रांडिंग के लिए नए नए तरीके अपना कर चुनाव के लिए कमर कस लेना चाह रही है सोशल मीडिया का जमाना है आजकल हर कोई सोशल मीडिया से जुड़ा है तो ब्रांडिंग और प्रमोशन के लिए साधन से बहतर साधन और क्या ही हो सकता है सोशल मीडिया पर बड़े बड़े लेक लिख कर वीडियो बना कर कोई पार्टी दूसरी पार्टी पर हमलावर होना चाह रही है तो कोई पार्टी अपने कामों को दिखा कर जनता के दिल में जगे चाहती है तो कोई पार्टी अपने नेता की ब्रांडिंग कर जनता को उनके जजबे से वाकिव कराना चाह रही है बीजेपी ने भी अपने पेज पर एक वीडियो जारी किया है अपने प्रसिध नेता का जो जन जन की दिल की धड़कन बन चुके हैं वो नाम है नरेंद्र मोधी का जो है तो देश के प्रधानमंत्री लेकिन जुड़े हैं देश में मौजूद हर एक तबके से क्या मीर क्या गरी कौन छोटा कौन बड़ा पीएम मोधी जनता की आवाज बन कर विरोधियों को आँख दिखा रहे हैं बीजेपी ने पीएम मोधी का जो वीडियो जारी किया है उसमें दो मोधी हैं एक मोधी 27 साल पहले के हैं और एक मोधी हैं वर्तमान के अभी के मोधी जिनके तेवर जिनकी दहार अभी भी ठीक वैसी ही है जैसी 27 साल पहले हुआ करती थी कि आत्रा की सबनता ने आतंगवादियों को परिशान तरके लिखा है लाल चोग में फोस्तस लगाएं दिवारा पे लिखा है जिसने अपनी मां का खूल प्यार हो अभी में और दिखा जाएं आग जिनके अपनी मां का दूस्त दिन आप देंगे आगद वादि का खूल के निजिए 26 जनवरी को पर्सों अब चंद घटे बागी है लाज चोग में फैसला हो जाएगा किसने अपनी मां का दूस्त दिया तो आख देश वासियों के दिल में है वो आग मेरे दिल में भी है साथ वे पाताल में होंगे उनको भी मैं छोड़ने वाला नहीं है आए दोस्तों इंतजार नंबा नहीं कर सकता हूं चुन चुन करके हिसाब लेना यह मेरी फित्रत है यह हमारा सी दांत है हम घर में गुसके मारें वाइरल हो रहे वीडियो में पहला संबोधन 24 जनवरी 1992 का है जो उन्होंने लाल चौक पर जाने से पहले दिया था आतंकियों को निशाने पर लेकर मोदी कह रहे हैं कि 26 जनवरी को वो लाल चौक पर जाएंगे और पता चल जाएगा कि किसने अपनी मा का दूद पिया है ये वो समय था जब पार्टी में मोदी का कद दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा था 1992 में पहली बार कश्मीर में लाल चौक पर अलगाववादियों और मुख्यधारा की सियासत करने वाले राजनीतिक दलों के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बना था भारतिय जन्ता पार्टी ने की यात्रा निकालने की घोशना की थी जिसका नाम एत्ता यात्रा रखा गया था जिसमें नरेंद्र मोदी ने बीजेपी के वरिष्ठ नेता मुरली मनोहर जोशी के साथ कन्या कुमारी से लाल चौक तक की यात्रा की थी और इसके बाद 26 जन्वरी को लाल चौक पर आतंकियों की धंकी के बावजूद तिरंगा फेहराते हुए यात्रा को समाप्त किया था और इसे ठीक दो दिन पहले यानि की 24 जन्वरी 1992 को आतंकियों को इस शेर ने ललका रहा था वही पिये मोदी का जो दूसरा संबोधन इस वीडियो में दिखाया गया है वो है 4 मार्च 2019 का जब इस शेर ने आतंकियों को उसके घर में घुसकर मार गिराया पुलवामा हमले के बाद 26 फरवरी को भारत ने एर स्ट्राइक को अंजाम दिया और जैशे मुहम्मद के कई ठीकानों पर बंबारी कर उन्हें तभा कर दिया उसके बाद 4 मार्च को पिये मोदी इस क्लिप में आतंकियों से बदला लेने की बात कर रहे है और वीडियो में उपर लिखा है कि शेरों के तेवर नहीं बदलते बीजेपी ने ये वीडियो जारी कर अपने शेर की दहार पूरी दुनिया को सुना दी है कि कैसे ये शेर जैसा 27 साल पहले था वैसा ही 27 साल बाद भी है शेरों की गर्जना सालों सालों तक एक जैसी बनी रहती है इस वीडियो ने दिखा दिया है ये शेर न डरेगा न जुकेगा और ना ही रुकेगा बलकि जरूरत पढ़ने पर घुसकर मारने से भी परहेज नहीं करेगा साथियो भारत कभी नहीं भूल सकता कि 26 गयारा को 26 गयारा दोहजार आठ को मुबेबे पाकिस्तान से आये आतंकियों ने आतंकियों की हमला किया था क्या भूल सकते हैं क्या उस समय कुछ करने की जरूतिक नहीं थी दुनिया हमारे साथ खड़ी हो जाती कि नहीं हो जाती लेकिन इसके लिए दम चाहिए दोस्तों सारे सबूत पाकिस्तान में बैठे आतंके आतंका आतंकियों के प्रूप मिल रहे थे सारे प्रूप उनको गुनेगार सिद्ध करे थे लेकिन भारत ने क्या किया पाकिस्तान को कैसे जवाब दिया खबरे तो ये भी है उस समय भी हमारी सेना हमारी बायू सेना हमारी नव सेना बदला लेने के तयार थी सेना का खुन गरम हो रहा था दिल्ली ठंडे बिस्तर में पड़ा था लेकिन हमारे सुरक्षाबलों को इजाजत नहीं दी गई उनके हाथ पर बांद कर रखा गया क्या हाथ पर बांद करके आतनिका मुकाबला हो सकता है क्या सेना के जवानों के बेडिया पहन करके हम कहोगे मारो ये चल सकता है क्या क्या ऐसे देश की सुरक्षा होती है क्या क्या देश के दुष्पन के साथ ऐसी नर्मी बर्त दिखनी चाहिए क्या साथ यों यही वज़ा थी कि मुंबई हमले के बाल भी देश में लगातार आतन के हमले होते रहे याद करिए साल 2010 में फूरे में एक बेकरी में बम दमाका हुआ उसी साल 12 नसी में 10 आसमें एक घाट पर बम दमाका हुआ याद करिए साल 2011 में मुंबई में फिर आतंकी हमला हुआ आपेरा हाउस जावरी बाजार दाजर में बम फटे फिर उसी साल 2011 में दिल्ली हाइकोट के सामने भी बम फटा इसी तरह साल 2013 में हैदराबाद के भीड़ भारे बाजार में बम दमाका हुआ एक के बाद एक बम जबाके हो रहे थे सैंकड़ों बेस के सुर लोग मारे जा रहे थे सैंकड़ों गायल हो रहे थे इन हम लोगे तार भी हर बार सीमा पार जुड़े हुए थे लेकिन पहले की सरकार ने क्या किया उन लोगों ने अपनी नीती नहीं बढ़ ली सिर्फ ग्रह मंत्री बढ़ ले अब नीती बदलनी चाहिए कि ग्रह मंत्री बदलना चाहिए साथियों अगर पहले की सरकार में दम खम दिखाया होता तो आतंकियों को उसी भासे में जिवाब दिया होता जो भासा वो समझते हैं तो आज आज आतंक इतना बड़ा जो नासूर बन गया है वो नहीं बन पाता सितंबर 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक और इस साल फरवरी में एर स्ट्राइक के बाद आतंक के आँकाओं को समझ आ गया है कि ये पुराने वाला भारत नहीं है साथियों आज भारत नई रिती और नई नीती पर चल रहा है उरी हमले के बाद बारत ने सर्जिकल स्ट्राइक करके आतंक के आँकाओं को पहली बार उस बासा में समझाया जो बाशा वो समझते हैं आप मुझे पताईए मैंने सही किया कि नहीं किया ये काम मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए क्या सरकारे सोती रहे वो आपको मंजूर है आपको जागने वाला चौकिदार चाहिए कि नहीं करना चाहिए चाहिए भाईयों बेनों उरी के बात सबूत मांग रहे थे सबूत अभी पुलवामा हमला हुआ तो भारत के वीरों ने जो काम किया ऐसा काम दसकों तक कभी नहीं हुआ हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में गुश करके मारा है आतंकियों को उनके सरपरस्तों को भारत से इस तरह के जवाब की उम्मिद नहीं थी वे सोच रहे थे कि मोदी ने पहली बार सर्जिकल स्ट्राइक की तो दिसी बार भी यह सही कुछ करेंगे और इसलिए उन्होंने क्या किया सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी टैंक लाकर कर पता नहीं क्या क्या रख दिया उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी हम उपर से चलेगे और मजा देखिए हम तो यह साब करकर के चुप थे रात के साड़े तिन बज़ गए थे देश को क्यों जगाना भाई लेकिन यह ऐसी यह घटना इतनी बड़ी थी घटना इतनी बड़ी थी कि रात को साड़े तीन बज़े पाकिस्तान की निंद खतम हो गई पाकिस्तान की निंद खतम हो गई हम तो चूप थे हम सोच रहे थे क्या होता है देखते है कि पाघिस्तान ऐसा घबड़ा गया था कि पांच बज़े उसने ट्वीट करकर के रोना शुरू कर दिया हूं । मोदी ने मारा मोदी ने मारा मोदी ने मारा ह Κो हुआ अ दूनिया को ए उनकी हालत बिगडाईiges के समाय तर हमने नहीं दिये पाकिस्तान ने दिये थे